हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल में। दोस्तों आज हमारी उत्तराखंड बी एस नेगी प्रैक्टिस सेट का नब्बे पार्ट है। चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, वीरेंद्र डंगवाल का संबंध किस जनपद से है? टिहरी गढ़वाल के कीर्ति नगर से। किस वर्ष वीरेंद्र डंगवाल को दुष्चक्र में श्रेष्ठा रचना के लिए साहित्य अकादमी सम्मान दिया गया? दो हज़ार चार में। तारादत्त गैरोला का जन्म कब हुआ था? अठारह सौ पिछहत्तर में। अठारह सौ पिछहत्तर में ही आर्य समाज की स्थापना होती है और अठारह सौ पिचासी में कांग्रेस की स्थापना होती है। तारादत्त गैरोला जी ने गढ़वाल हितकारिणी सभा की स्थापना की थी उन्नीस सौ एक में। इसे गढ़वाल यूनियन भी कहते हैं। इसके द्वारा उन्नीस सौ पाँच में देहरादून से गढ़वाली नामक समाचार पत्र निकाला गया। अठारह सौ सत्तर में डिबेटिंग क्लब की स्थापना होती है। डिबेटिंग क्लब के द्वारा अठारह सौ इकहत्तर में अल्मोड़ा अखबार निकाला जाता है, जो कि उन्नीस सौ अठारह में कमिश्नर लोमस के द्वारा बंद करा दिया जाता है। उन्नीस सौ तेरह से उन्नीस सौ अठारह तक अल्मोड़ा अखबार के संपादक बद्रीदत्त पांडे थे। बद्रीदत्त पांडे ने उन्नीस सौ अठारह से शक्ति नामक समाचार पत्र शुरू किया था। हिमालयन फोकलोर पुस्तक के रचनाकार हैं। ऑप्शन देखते हैं, ई शर्मन ओकले ये रचनाकार हैं, तारादत्त गैरोला ये भी रचनाकार हैं। तो ऑप्शन सी राइट आंसर होगा, ए व बी दोनों। गढ़वाली कविता सदेही का प्रकाशन तारादत्त गैरोला जी ने किया था उन्नीस सौ इक्कीस में। Selected land revenue decision of Kumaon पुस्तक के लेखक हैं तारादत्त गैरोला। हल्द्वानी शहर में कुमाऊं परिषद के द्वितीय अधिवेशन की अध्यक्षता किनके द्वारा की गई? तारादत्त गैरोला के द्वारा उन्नीस सौ अठारह में। कुमाऊं परिषद की स्थापना उन्नीस सौ सोलह में होती है और इसका विलय उन्नीस सौ छब्बीस में कांग्रेस में होता है। कुमाऊं परिषद का पहला अधिवेशन अल्मोड़ा जनपद में होता है और इसके अध्यक्ष जयदत्त जोशी होते हैं। कमलेंदु मती शाह को किस वर्ष समाज सेवा हेतु पद्म भूषण पुरस्कार दिया गया? उन्नीस सौ अट्ठावन में। कमलेंदु मती शाह द्वारा लिखित पुस्तकें हैं। ऑप्शन देखते हैं, my impression of America यह पुस्तक इन्होंने लिखी है। जीवन ज्योति इस पुस्तक को भी इन्होंने लिखा है। तो ऑप्शन सी राइट आंसर होगा, ए व बी दोनों। टिहरी निवासी गब्बर सिंह नेगी जी को विक्टोरिया क्रॉस दिया गया उन्नीस सौ पंद्रह में। उन्नीस सौ चौदह में दरबान सिंह नेगी को विक्टोरिया क्रॉस दिया गया था।
टिहरी के चंबा शहर में किस वर्ष गब्बर सिंह नेगी स्मारक बनाया गया? उन्नीस सौ पच्चीस में। उन्नीस सौ तीस में तिलाड़ी कांड या जिसे रवाई कांड भी कहते हैं हुआ था और उन्नीस सौ तीस में ही पेशावर कांड हुआ था। टिहरी निवासी इंद्रमणि बडोनी जी का जन्म कब हुआ था? चौबीस दिसंबर उन्नीस सौ चौबीस को। इन्हें उत्तराखंड का गांधी भी कहा जाता है। इन्होंने खतलिंग ग्लेशियर की खोज की थी और इनके पिता का नाम सुरेशानंद बडोनी जी था। उत्तराखंड के गांधी इंद्रमणि बडोनी जी का जन्म दिवस किस रूप में मनाया जाता है? लोक संस्कृति दिवस के रूप में। चौफला नृत्य के विशेषज्ञ इंद्रमणि बडोनी जी ने किस ग्लेशियर की खोज की थी? खतलिंग ग्लेशियर की, और इससे भिलंगना नदी का उद्गम होता है। चोराबाड़ी ग्लेशियर से मंदाकिनी नदी का उद्गम होता है। मिलम ग्लेशियर कुमाऊं का सबसे बड़ा ग्लेशियर है और गंगोत्री ग्लेशियर उत्तराखंड का सबसे बड़ा ग्लेशियर है। गढ़वाल का इतिहास पुस्तक के लेखक हरिकृष्ण रथुड़ी का संबंध था टिहरी रियासत से। निम्न में किन्हें उन्नीस सौ नौ ईस्वी में कीर्ति शाह ने वजीर पद पर नियुक्त किया? हरिकृष्ण रथुड़ी को। निम्न में से माउंटेन मैन के नाम से जाने जाते हैं डॉक्टर अनिल प्रकाश जोशी। इन्होंने उन्नीस सौ उनासी में हैस्को की स्थापना की थी। गोरा देवी को चिपको वुमन के नाम से जाना जाता है। विष्णु देवी शाह उत्तराखंड से जेल जाने वाली प्रथम महिला थी। विश्वेश्वर दत्त सकलानी को वृक्ष मानव कहा जाता है। पर्वतारोही हर्षमणि नौटियाल का संबंध किस जनपद से है? उत्तरकाशी जनपद से। प्रथम राष्ट्रीय वीरता पुरस्कार प्राप्तकर्ता हरीश राणा का संबंध है उत्तरकाशी जनपद से। किस वर्ष हरीश राणा को राष्ट्रीय वीरता पुरस्कार दिया गया? दो हज़ार तीन में। प्रसिद्ध पर्वतारोही बछेंद्री पाल का जन्म चौबीस मई उन्नीस सौ चौवन में किस जनपद में हुआ? उत्तरकाशी के नाकुरी में। विश्व की पांचवी एवं भारत की प्रथम महिला एवरेस्ट विजेता हैं बछेंद्री पाल। इन्होंने तेईस मई उन्नीस सौ चौरासी को एवरेस्ट को फतेह किया था और उन्नीस सौ चौरासी में ही इन्हें पद्मश्री सम्मान मिला था और उन्नीस सौ छियासी में अर्जुन पुरस्कार मिला था। निम्न में पर्वतारोही बछेंद्री पाल जी को प्राप्त पुरस्कारों को उनके तिथियों से सुमेलित कीजिए। सूची एक में पुरस्कार है और सूची दो में वर्ष है। पद्मश्री सम्मान उन्नीस सौ चौरासी में मिला। एवरेस्ट फतेह मई उन्नीस सौ चौरासी को किया। अर्जुन पुरस्कार उन्नीस सौ छियासी में मिला। पद्म भूषण दो हज़ार उन्नीस में मिला। तो इसका आंसर होगा दो तीन एक चार। ऑप्शन देखते हैं, ऑप्शन बी राइट आंसर होगा।
मध्य प्रदेश सरकार द्वारा किस वर्ष बछेंद्री पाल जी को वीरांगना लक्ष्मीबाई राष्ट्रीय सम्मान दिया गया? दो हज़ार तेरह में। तो ऑप्शन डी राइट आंसर होगा, कोई नहीं। गढ़वाल विश्वविद्यालय द्वारा बछेंद्री पाल जी को डी लिट की मानद उपाधि प्रदान की गई उन्नीस सौ सत्तानवे में। प्रथम पद्मश्री प्राप्तकर्ता महिलाएं, अगर भारत की बात करें तो भारत में उन्नीस सौ चौवन में लोक कार्य के लिए आशा देवी को प्रथम पद्मश्री पुरस्कार प्राप्त हुआ था। अगर उत्तराखंड की बात करें तो उन्नीस सौ बयासी में साहित्यकार गोरापंत शिवानी को पद्मश्री पुरस्कार प्राप्त हुआ था। उत्तराखंड में गोरापंत प्रथम महिलाएं और भारत में आशा देवी प्रथम महिलाएं। तो ऑप्शन डी राइट आंसर होगा, कोई नहीं। प्रथम पद्म भूषण सम्मान उन्नीस सौ अट्ठावन में किसे दिया गया था? कमलेंदुमती शाह को। निम्न में से अर्जुन पुरस्कार पाने वाली प्रथम महिला कौन है? हर्षवंती बिष्ट उन्नीस सौ इक्यासी में मिला था। कौन सा एक युग्म पर्वतारोही हर्षवंती बिष्ट से सुमेलित नहीं है? ऑप्शन देखते हैं। गृह जनपद अल्मोड़ा, पहला ही ऑप्शन सुमेलित नहीं है, इनका गृह जनपद पौड़ी गढ़वाल था। अन्य ऑप्शन देखते हैं। नंदा देवी को फतेह उन्नीस सौ इक्यासी में किया, अर्जुन पुरस्कार उन्नीस सौ इक्यासी में मिला, ये पर्वतारोही है। अन्य ऑप्शन सुमेलित है, तो ऑप्शन ए सुमेलित नहीं है, तो ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। एवरेस्ट फतेह करने वाली राज्य की प्रथम महिला एवरेस्ट विजेता है बछेंद्री पाल। इन्होंने तेईस मई उन्नीस सौ चौरासी को एवरेस्ट को फतेह किया था। निम्न में द्रोणाचार्य पुरस्कार पाने वाली प्रथम महिलाएं हंसा मल्लाह, जिन्हें दो हज़ार एक में प्राप्त हुआ था। निम्न में से देवभूमि खेल रत्न पुरस्कार पाने वाली प्रथम महिलाएं एकता बिष्ट, जिन्हें दो हज़ार सत्रह में प्राप्त हुआ था। राज्य लोक सेवा आयोग की प्रथम महिला सदस्य कौन है? सुधा पांडे। देवभूमि लाइफ टाइम पुरस्कार पाने वाली प्रथम महिला कौन है? हंसा मनराल। पद्मश्री प्राप्तकर्ता बसंती बिष्ट क्यों प्रसिद्ध हैं? ये जागर गायिका हैं। तो दोस्तों, यदि हमारी वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद।